लो दोस्तों हमारे ग्यान shift YouTube चैनल में आपका बहुत स्वगत है दो आज की विडियो में विडियो में प्राय करके यह जानकरी देने जा रहे हैं हैं कि प्राय करके बारिस के जो मौसं वह करके वारिस के मौसं में लोग नीचे चले जाने के बाद जो जल के सुरोत हैं जहां से नव कुप है बोनिल है कुमा है कलाव है सारे पानी है आपस मिक्स हो जाते हैं तो इस से प्राया करके लोगों को पिल्या नमग भुमारी हो जाता है तो इस पिल्या नमग भीमारी से हम इस पतार से बचे और कैसे मतलब पिलिया नाम भुमारी से हम अपने आपको निजाब पाए हैं तो दोस्तों आप लोग में देखा है कि प्राया करके पिलिया नाम जो पिलिया किसी वैक्ति को रहता है तो जो पिलिया होता है तो पिलिया वैक्ति के आँख में भी पिला पिला दिखने लगता है जो एक नमबर प्योग करना चाहिए जो खाने का चूना होता है मार्केट में आपको असानी सिंद जाएगा पांड ठेले के माध्यम से तो उस चूने का आपको उप्योग करना है और चूने को आप एक मतलब अच्छे से इस कूप में गोहल लेजे और गोहलने के बाद आप जिस व्यक्ति को पिलिया है उस व्यक्ति को पूरे चूने को चुपड़ दीजिए जैसे साबुन को चूपड़ते हैं वैसे चूने को मतलब उसके पूरे बॉड़ी में लेट कर देना है लेट करने के बाद उस चूने वाले पानी से उसको डेली तीन दिन तर नहलाना है दोस्तो प्राया कर अजी आते हैं आसानी से तलाब की किनारे नदी नाले और रास्ते में मिल जाते हैं यह जो पिलिया का विमारी है यह हमारे आग के वृक्ष्छ है यानि की पुढहर बहोते हैं उसके जड़े होते हैं उसके जड़े को अपलाइए और छीर कर उसको एक छोटा-छोटा सा ठाम होता है तो दोस्तों यह रहा हमारे आज की वीडियो और नेश्ट वीडियो में और जन करीदेंगे दोस्तों प्राया करके पीलिया का जो संबंध होता है ब्लड से होता है और हमेरे सरीर में ब्लड की कमी के कारण हमें पीलिया नमग बिमारी होता है तो दोस्तों प्राया के समय नास्ता में आपको गूर के साथ भींगा हुआ चना खाना चाहें देसी चना उस्ते भी आए यदि डेली इस को करते हैं उन निश्चित तावल में आपके बलड का जो सर्कुलेशन है बढ़ेगा आपके बलड बढ़ेंगे जिस्ते पीलिया नाम वीमारी भी समापता हो वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नेश्ट वीडियो आपको असानी से मिलेट थाइक्यू दोस्तों जय हिन्द